आज हम हम कुछ बना विशेषताओं से युक्त पौधों के बारे में बताएँगे। बड़ा मन कर रहा था, थोड़ा दूसरी लाइन पे गा रहे हैं, आप लोग देखिएगा। पौधा बड़ा एंजियोस्पर्म का यूकेलिप्टस रहो कहा है। पौधा बड़ा एंजियोस्पर्म का, सबसे बड़ा पौधा एंजियोस्पर्म का यूकेलिप्टस होता है। छोट पौधा छोटा एंजियोस्पर्म का लेमना हुईगो भाई, लेमना सबसे छोटा पौधा होता है एंजियोस्पर्म का। और बड़ा जिम्नोस्पर्म, बड़ा जिम्नोस्पर्म जो है शेकेविया जाइगेंटिया होता है। छोटा जिम्नोस्पर्म जो होता है वो होता है जामिया पिग्मिया, ये जामिया पिग्मिया का पौधा है। जियोसिप्स जो नाम है छोटा ब्रायोफाइटा का है, सबसे छोटा ब्रायोफाइटा जियोसिप्स है, ये जियोसिप्स है। डाउसोनिया नाम जो बड़ा ब्रायोफाइटा का है, बड़ा ब्रायोफाइटा डाउसोनिया, छोटा ब्रायोफाइटा जियोसिप्स, और छोटा टेरिडोफाइट एंजोला होता है। छोटा टेरिडोफाइट जो होता है वो एंजोला कहलाता है। ये पौधों के नाम है जिनकी विशेषता बताई जा रही है। अधिक गुणसूत्र वाला पौधा जो होता है आफियोग्लोसस होता है। सबसे अधिक गुणसूत्र वाला पौधा जो होता है वो आफियोग्लोसस होता है। और कम गुणसूत्र वाला पौधा होता है वो हेप्ला पेयस ग्रेसिलिस होता है, हेप्ला पेयस ग्रेसिलिस होता है। जड़विहीन एंजियोस्पर्म्स मतलब जिसमें जड़ नहीं होती ऐसा एंजियोस्पर्म जो है एल्ड्रोवेंडा होता है। कौन होता है? एल्ड्रोवेंडा होता है। और हार्डविकिया बाइनेटा जो पौधा होता है सबसे कठोर इसकी लकड़ी होती है। अगर तुमसे पूछा जाए विश्व में सबसे कठोर लकड़ी होती है किसकी, हार्डविकिया बाइनेटा। और ओक्रोमा लागोदस बल्सन, ओक्रोमा लागोदस बल्सन जो होता है जिसकी सबसे छोटी हल्की लकड़ी ये पौधा है, वही वाला है। कौन वाला? ओक्रोमा, ओक्रोमा लागोदस बल्सन। अगला है प्रवोह रहित पादप, राइजोफोरा रहो। प्रवोह रहित पादप मतलब जिसमें रोह नहीं होती है उसको राइजोफेरा कहते हैं। सबसे लंबी जड़ वाला पौधा जो होता है वो एडनसोनिया डिजिटेटा होता है, एडनसोनिया डिजिटेटा होता है। प्यूरेमांडी पौधा जो है वो अधिक आयु तक सबसे ज्यादा जीता है। कौन वाला? प्यूरेमांडी पौधा जो होता है वो सबसे अधिक आयु तक जीता है। ग्रामेटोफाइलम स्पेसियोसस सबसे बड़ा आर्किड है। सबसे बड़ा आर्किड कौन सा है? ग्रामेटोफाइलम स्पेसियोसम। और सबसे बड़ा आर्किड पुष्प जो है वो फ्रेमीफीडिया कार्डेटम है। सबसे बड़ा देखो ये फ्रेमीपीडियम कार्डेटम है सबसे बड़ा पुष्प यानी पादप वाला। विक्टोरिया ओम जोनिका इसका सबसे बड़ा पादप पा, पात होता है। सबसे बड़ा पत्ता किस पौधे का होता है? इस पे देखो ये बच्चा जो बैठा हुआ है विक्टोरिया अमेजोनिका, विक्टोरिया अमेजोनिका ये पौधा होता है। आगे है वोल्फिया पादप पुष्प जो सॉरी रेफेल्सिया आर्नोडाई, रैफेल्सिया आर्नोडाई ये पुष्प है। ये कौन सा पुष्प है जो संसार का सबसे बड़ा पुष्प है? रैफेल्सिया आर्नोडाई, ये संसार का सबसे बड़ा पुष्प होता है राफेल्सिया आर्नोडाई। और सबसे छोटा पुष्प जो होता है वो होता है वोल्फिया। सबसे छोटा पुष्प क्या होता है? वोल्फिया। और लोकोडिया जो होता है वो फल बीज जो है सबसे बड़ा बड़ा होता है, मतलब किस पुष्प का सबसे बड़ा बीज होता है वो लोकोडिया का होता है। और आर्किड का बीज सबसे छोटा होता है। अगर तुमसे पूछा जाए किस पौधे का बीज सबसे छोटा होता है वो आर्किड का होता है। सबसे बड़ा किस पौधे का बीज होता है? लोको लोडोकिया का होता है। और सोरियस जाइनसस, सेरियस जाइनटिसस ये सबसे विशाल कैक्टस है, मतलब बबूलों। ये देखो सबसे छोटे पौधे का बीज आर्किड आ गया, सबसे छोटा पुष्प जो वोल्फिया, वोल्फिया ये पौधा, ये दूसरा पौधा है, ए, पुष्प है। सेरियस जाइनेटस जो विशाल कैक्टस होता है, सबसे सूक्ष्म पादप, मतलब सबसे सूक्ष्म पादप बीज जिसके होते हैं, सबसे ऐसा कौन सा पौधा है जिसके सबसे सूक्ष्म पादप बीज हैं, वो है आर्किड। और माइकोप्लाज्मा जानते ही हो सबसे बड़ी कोशिका वाला पौधा है। ट्रिलियम जो पौधा होता है उसमें सबसे बड़ा गुणसूत्र पादप पाया जाता है, मतलब सबसे बड़ा ट्रिलियम पौधा है जिसमें सबसे ज्यादा गुणसूत्र पाए जाते हैं। सबसे बड़ा पादप जो है जिसमें अंड वाला, अंड, अंड जो साइकस, सबसे बड़ा पादप जो होता है वो साइकस होता है, मतलब पौधा होता है। और सबसे बड़ा पुमंग वाला पौधा भी साइकस ही होता है। किसमें सबसे बड़ा पुमंग पाया जाता है? साइकस में ही पाया जाता है। और सबसे छोटा क्रोमोसोम जो होता है वो शैवाल में पाया जाता है। शैवाल होता है सबसे बड़ा क्रोमोसोम। अगर पूछा जाए सबसे बड़ा क्रोमोसोम कौन होता है, वो होता है शैवाल में। और सबसे बड़ा बीजांड, ये देखो बीजांड है किसका? साइकस का, मतलब बीजांड जो सबसे बड़ा है वो साइकस का है। ये तो पौधों से रिलेटेड कुछ मतलब विचित्र पौधे हुए। अब वनस्पति विज्ञान मतलब वही पौधों से वनस्पति विज्ञान की विभिन्न शाखाओं के जनक हम बता रहे हैं। जैसे बैक्टीरियो, बैक्टीरियोफेज जो विज्ञान है उसके जनक है टवार्टव डिहेरिल, टवार्टव डिहेरिल। वर्गिकी के जो विज्ञान है मतलब वर्गिकी विज्ञान है उसके तो जानते ही हो कोरोलस लीनियस है। आनुवांशिकी के अभी बताया ही था पिछले वीडियो में, जी जे मेंडल है। आधुनिक भ्रूण विज्ञान के वानवेर ये भी तुम्हें बताया था। ए जे बटलर जो हैं वो पादप रोग विज्ञान के जनक हैं। पादप रोग विज्ञान के जनक कौन है? ए जे बटलर। और पादप क्रिया विज्ञान के जो जनक है वो है स्टीफन हेल्साय। पादप क्रिया के जनक स्टीफन हेल्साय। फ्रांसिस गाल्टन जिनका नाम है, फ्रांसिस गाल्टन सुजननिकी के पिता हैं। सुजननिकी के पिता हैं कौन? Francis Galton. और लुई पाश्चर आप लोग जानते हो सूक्ष्म जैविकी विज्ञान के पिता हैं। सूक्ष्म जैविकी के पिता कौन है? आ, लुई पाश्चर। और व्यक्ति वृत्ति में जाति वृत्ति की पुनरावृत्ति का नियम, व्यक्ति वृत्ति में जाति वृत्ति और पुनरावृत्ति का नियम दिया है ये अर्नस्ट हेकले जी ने दिया है। किसने दिया है? अर्नस्ट हेकले जी ने। और रॉबर्ट कोच जीवाणु विज्ञान के पिता तो है ही, ये आप लोग जानते ही हो। वनस्पति शास्त्र के पिता थियोफ्रेस्टस, ये भी जानते हो। इकोसिस्टम शब्द दिया है टेंसले ने, ये भी जानते हो। प्रतिरक्षा प्रतिरक्षा विज्ञान के जो जनक हैं वो भी एडवर्ड जेनर हैं। तो ये तो कुछ वनस्पति विज्ञान की विभिन्न शाखाओं के जनक हुए। आप लोग खूब मेहनत करते रहिए। और इसमें जो हमने पौधे बताए और वनस्पति विज्ञान की विभिन्न शाखाएं बताई, आप इसको अच्छी तरीके से पढ़िए। और ये जीव विज्ञान का बहुत अहम हिस्सा है, इसमें प्रश्न जरूर ही आते हैं। आप लोग घबराइएगा नहीं, आप सिर्फ ज्ञान के लिए पढ़िए, हमें कोई विशेष पॉपुलरिटी नहीं चाहिए, बस आप पढ़ जाएं, आप लोग ज्ञानार्जन करें, यही हमारी आकांक्षा है। धन्यवाद।